Drishti IAS के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से, जिसमें हमने आपसे पूछा था, हाल ही में तमिलनाडु के पुथीनाथम गांव में खोजी गई सेल्ट किस अवधि से संबंधित है? आपके ऑप्शन थे ऑप्शन ए मध्य पुरापाषाण काल, ऑप्शन बी नवपाषाण काल, ऑप्शन सी उत्तर पुरापाषाण काल या फिर ऑप्शन डी मध्य पाषाण काल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी नवपाषाण काल। आप में से कई व्यूअर्स ने इस प्रश्न का एकदम ठीक जवाब दिया है। इसी तरह अपने सुझाव, प्रतिक्रिया और जवाब हमें भेजते रहिए, हमें इसका इंतजार रहता है। चलिए अब आगे की बात को एक्सप्लेनेशन से समझते हैं। हाल ही में तमिलनाडु के पुरातत्व विभाग को धर्मपुरई जिले के पुथीनाथम गांव में पुरातात्विक खुदाई के दौरान एक सेल्ट मिला है। माना जा रहा है कि यह सेल्ट नवपाषाण काल से संबंधित है, इसलिए विकल्प भी सही है। इस सेल्ट का उपयोग हल या कुल्हाड़ी के रूप में किया जाता था, जो डोलोराइट पत्थर से बना था। ये 22 सेंटीमीटर लंबा है, जिसकी अधिकतम चौड़ाई 4.2 सेंटीमीटर और न्यूनतम चौड़ाई 3.2 सेंटीमीटर है। गौरतलब है कि भारत में नवपाषाण काल लगभग 6000 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक चला था। नवपाषाण युग की दो मुख्य विशेषताएं स्थिर कृषि का विकास और पॉलिश किए गए पत्थरों से बने औजारों एवं हथियारों का उपयोग था। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी नवपाषाण काल। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। तो आज के एपिसोड का पहला प्रश्न है, वैश्विक दासता सूचकांक किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? आपके ऑप्शन है Walk Free, Economic Policy Institute, Institute for Public Policy Research या फिर वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए वॉक फ्री। हाल ही में वैश्विक दासता सूचकांक 2023 प्रकाशित किया गया। वर्ष 2023 में सूचकांक का पांचवां संस्करण जारी हुआ है, जो 2022 के अनुमानों पर आधारित है। इस सूचकांक के अनुसार 2021 में 50 मिलियन से अधिक लोग आधुनिक गुलामी में रह रहे थे। इसके मुताबिक आधुनिक गुलामी शोषण की उस स्थितियों को संदर्भित करता है जिसे कोई व्यक्ति धमकी, हिंसा या शक्ति के दुरुपयोग के कारण न तो मना कर सकता है और न ही छोड़ सकता है। बता दें कि वैश्विक दासता सूचकांक का प्रकाशन एक मानवाधिकार संगठन वॉक फ्री द्वारा किया जाता है, इसलिए विकल्प ए सही है। यह आधुनिक दासता के वैश्विक अनुमानों द्वारा उपलब्ध कराए गए आंकड़ों पर आधारित होता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प A walk free. Next question है, Exercise Ekuverin किन देशों के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? आपके ऑप्शन है भारत और श्रीलंका, भारत और मालदीव, भारत और थाईलैंड या फिर श्रीलंका और मालदीव। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी भारत और मालदीव। हाल ही में भारतीय सेना और मालदीव राष्ट्रीय रक्षा बल के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास Exercise Ekuverin शुरू हुआ। इस वर्ष इसका बारहवां संस्करण है, जो 11 से 24 जून 2023 तक उत्तराखंड के चौबटिया में हो रहा है। भारतीय सेना और मालदीव राष्ट्रीय रक्षा बल की एक टुकड़ी चौदह दिनों तक चलने वाले इस अभ्यास में भाग ले रही है। इसमें दोनों देशों के बीच सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा करने, सामरिक स्तर पर दोनों बलों के बीच समन्वय और सहयोग बढ़ाने पर ध्यान रहेगा। बता दें कि Ekuverin का अर्थ होता है मित्र। Ekuverin भारत और मालदीव में आयोजित एक द्विपक्षीय वार्षिक अभ्यास है, इसलिए विकल्प भी सही है। इस अभ्यास का उद्देश्य संयुक्त राष्ट्र के शासनादेश के तहत काउंटर इंसर्जेंसी यानी काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस में इंटरऑपरेबिलिटी को बढ़ाना और संयुक्त मानवीय सहायता एवं आपदा राहत कार्यों को पूरा करना है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी यानी भारत और मालदीव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में समाचारों में देखे गए MANPADS के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये कम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। कथन दो है, इसका उपयोग उड़ान में फिक्स्ड और रोटरी विंग एयरक्राफ्ट को इंटरसेप्ट करने के लिए किया जाता है। और कथन तीन है, F I M ninety two Stingers को MANPADS के रूप में वर्गीकृत किया गया है। उपयुक्त में से कितने कथन सही हैं आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, सभी तीन कथन सही हैं। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। भारतीय सेना laser beam riding man portable air defence system यानी MANPADS पर अपना ध्यान केंद्रित कर रही है। यूक्रेन संघर्ष ने स्पष्ट किया है कि MANPADS नाइट विजन सक्षम होने पर अत्यधिक प्रभावी होते हैं। आपको बता दें, MANPADS कम दूरी की हल्की और पोर्टेबल सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइलें हैं, इसलिए कथन एक सही है। इन्हें व्यक्तियों या छोटे समूहों द्वारा दागा जा सकता है। इनका उपयोग उड़ान में फिक्स्ड और रोटरी विंग विमानों को रोकने के लिए किया जाता है, इसलिए कथन दो भी सही है। F I M ninety two Stingers को अमेरिकी विदेश विभाग द्वारा दागो और भूल जाओ MANPADS के रूप में वर्णित किया गया था, इसलिए कथन तीन भी सही है। इस प्रकार तीनों कथन सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, तीनों कथन सही हैं। अगला प्रश्न है, विश्व रक्तदाता दिवस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, यह हर साल तेरह जून को मनाया जाता है। कथन दो है, इस वर्ष इसकी थीम खून दो प्लाज्मा दो जिंदगी बांटो अक्सर साझा करो है। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही है। आज दुनिया भर में विश्व रक्तदाता दिवस यानी डब्ल्यू बी डी डी मनाया गया। आपको बता दें कि विश्व रक्तदाता दिवस हर साल 14 जून को मनाया जाता है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। ये दिन सुरक्षित रक्त और रक्त उत्पादों की आवश्यकता के बारे में जागरूकता बढ़ाने और स्वैच्छिक अवैतनिक रक्तदाताओं को रक्त के जीवन रक्षक उपहारों के लिए धन्यवाद देने का कार्य करता है। इसे आधिकारिक तौर पर 2005 में विश्व स्वास्थ्य सभा द्वारा एक वार्षिक कार्यक्रम के रूप में नामित किया गया था।
वर्ष 2023 में विश्व रक्तदाता दिवस की थीम खून दो, प्लाज्मा दो, जीवन साझा करो, अक्सर साझा करो है, इसलिए कथन दो भी सही है। इस वर्ष के रक्तदाता दिवस के वैश्विक आयोजन की मेजबानी राष्ट्रीय रक्त आधान सेवा के माध्यम से अल्जीरिया कर रहा है, इसलिए विकल्प बी सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Poshan tracker मोबाइल एप्लीकेशन किसकी एक पहल है? आपके ऑप्शन है आयुष मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय, उपभोक्ता खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय या फिर महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। चलिए इस प्रश्न देखते हैं। हाल ही में सत्तावन हजार से अधिक प्रवासी श्रमिकों ने एक राष्ट्र एक आंगनबाड़ी कार्यक्रम के लिए पंजीकरण कराया है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय से सामने आई जानकारी के मुताबिक Poshan tracker ऐप के इस्तेमाल और केंद्र एवं राज्य सरकारों के बीच समन्वय से ये संभव हो पाया है। बता दें कि Poshan tracker ऐप केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की एक पहल है, इसलिए विकल्प डी सही है। ये एप्लीकेशन आंगनबाड़ी केंद्र यानी चाइल्ड केयर सेंटर की गतिविधियों का 360 डिग्री दृश्य प्रदान करता है। ये गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली माताओं और छह वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए पूर्ण लाभार्थी प्रबंधन का दृश्य भी प्रदान करता है। ये श्रमिकों द्वारा उपयोग किए जाने वाले भौतिक रजिस्टरों को डिजिटाइज और सुचालित करता है, जो उनके काम की गुणवत्ता में सुधार करने में मदद करता है। इसलिए विकल्प डी सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इसमें पांच हजार के नकद प्रोत्साहन का प्रावधान है। कथन दो है, नकद प्रोत्साहन की राशि केवल गर्भवती महिलाओं को ही दी जाती है। और कथन तीन है, इसे देश के सभी जिलों में लागू किया गया है। उपयुक्त में से कितने कथन सही हैं आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही है। चलिए इस प्रश्न देखते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री ने राजस्थान के दौसा में प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना को गोद भराई समारोह के रूप में मनाने की नई पहल की सराहना की है। बता दें कि प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना यानी P M M V Y तीन किश्तों में पाँच हजार के नकद प्रोत्साहन के साथ एक केंद्र प्रायोजित योजना है, इसलिए कथन एक सही है। इसके तहत प्रोत्साहन राशि गर्भवती महिलाओं एवं स्तनपान कराने वाली माताओं के बैंक या डाकघर खाते में सीधे उपलब्ध कराई जा रही है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। इसे एक जनवरी 2017 से देश के सभी जिलों में लागू किया गया है, इसलिए कथन तीन सही है। ये योजना महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित की जा रही है। इसका उद्देश्य मां और बच्चे के पोषण संबंधी कल्याण में सुधार करना है। इस प्रकार केवल दो कथन ही सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में चर्चित Vigyan Vidushi 2023 किसकी एक पहल है? आपके ऑप्शन है अंतरिक्ष विभाग, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय या फिर Tata Institute of Fundamental Research. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प D, Tata Institute of Fundamental Research. चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं।
हाल ही में मुंबई के Homi Bhabha centre for science education यानी HBCSE में Vigyan Vidushi 2023 पहल शुरू हुई। बता दें कि Vigyan Vidushi 2023 डॉक्टरेट स्तर पर भौतिकी के अनुशासन में लिंग संतुलन को संबोधित करने की एक पहल है। दरअसल Tata Institute of Fundamental Research यानी TIFR ने अपने Homi Bhabha centre for science education के माध्यम से MSc में भौतिकी पढ़ने वाली छात्राओं के लिए तीन सप्ताह का ग्रीष्मकालीन कार्यक्रम Vigyan Vidushi शुरू किया है। ये 12 जून से 1 जुलाई 2023 तक पहली बार HBCSE में आवासीय मोड में आयोजित किया जा रहा है। इसके तहत प्रतिभागी TIFR Colaba में अनुसंधान प्रयोगशाला और पुणे के पास जायंट माइक्रोवेव रेडियो टेलीस्कोप का दौरा करेंगे। बताते चलें कि यह कार्यक्रम कोविड महामारी के दौरान शुरू किया गया था। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प D, Tata Institute of Fundamental Research. Next question है, Coronal Mass Ejections यानी CME के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये सूर्य की सतह पर सबसे बड़े विस्फोटों में से एक है। कथन दो है, पृथ्वी निर्देशित CME हमारे ग्रह तक 15 से 18 घंटों में पहुंच सकते हैं। उपयुक्त में से कौन से ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हाल ही में खगोलविदों ने एक आश्चर्यजनक सौर विस्फोट देखा है जो निरंतर तापमान बनाए रखता है। 20 जुलाई 2017 को हुए सौर विस्फोट पर नजर रखने वाले वैज्ञानिकों ने पाया है कि यह एक स्थिर तापमान बनाए रखता है क्योंकि ये सौर कोरोना से ऊर्जावान और अत्यधिक चुंबकीय प्लाज्मा को अंतरिक्ष में प्रस्फुटित करता है। यह विस्फोट Coronal Mass Ejections यानी CME कहलाता है। दरअसल CME सूर्य की सतह पर सबसे बड़े विस्फोटों में से एक है, इसलिए कथन एक सही है। ये पृथ्वी पर जमीन और अंतरिक्ष आधारित प्रौद्योगिकियों एवं उपग्रहों की एक श्रृंखला को बाधित कर सकते हैं। सबसे तेज पृथ्वी निर्देशित CME हमारे ग्रह पर 15 से 18 घंटों में पहुंच सकते हैं, जबकि धीमे CME को आने में कई दिन लग जाते हैं, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। चलिए अब हम पहुंच गए एपिसोड के अंतिम प्रश्न पर। तो अंतिम प्रश्न है, India Ideas Summit के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इसका आयोजन यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल यानी यूएसआईबीसी द्वारा किया जाता है। कथन दो है, इस वर्ष इसके शिखर सम्मेलन की थीम विश्वास, लचीलापन और विकास है। उपयुक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही है।
चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हाल ही में वॉशिंगटन डीसी में स्थित यूएस चैम्बर मुख्यालय में India Ideas Summit 2023 का आयोजन किया गया। इस वर्ष इसके शिखर सम्मेलन की थीम विश्वास, लचीलापन और विकास है, इसलिए कथन दो सही है। आपको बता दें कि India Ideas Summit का आयोजन हर साल भारत और अमेरिका की आर्थिक भागीदारी और दोनों देशों के बीच समग्र द्विपक्षीय संबंधों के महत्व को प्रदर्शित करने के उद्देश्य से किया जाता है। इसका आयोजन यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल यानी यूएसआईबीसी द्वारा किया जाता है, इसलिए कथन एक सही है। हर साल ये समिट महत्वपूर्ण तकनीकी विकास का पता लगाने वाली बातचीत की मेजबानी करता है। ये द्विपक्षीय व्यापार संबंधों के लिए एक एजेंडा तैयार करता है और इस बात पर प्रकाश डालता है कि हमारे वाणिज्यिक संबंध साझा रणनीतिक और आर्थिक हितों को कैसे पूरा करते हैं। बताते चलें कि यूएसआईबीसी वर्ष 1975 में भारत और अमेरिका के बीच गठित एक प्रमुख व्यवसाय संगठन है। इसमें 300 से अधिक शीर्ष अमेरिकी और भारतीय कंपनियां शामिल हैं। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, यानी कि एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। चलिए अब नोट कर लीजिए आज के एपिसोड का अभ्यास प्रश्न। प्रसिद्ध पालकी महोत्सव किस राज्य से संबंधित है? आपके ऑप्शन है option A Uttar Pradesh, option B Rajasthan, option C Maharashtra या फिर ऑप्शन डी गोवा। तो व्यूअर्स, इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना न भूलें। जल्दी मिलते हैं नए एपिसोड में नए नए सवाल और नई नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।